आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A sedative or tranquilizer is a substance that induces sedation by reducing irritability or excitement. जब आपने देखा होगा हॉस्पिटल्स में कई बार क्या होता है, जब पेशेंट्स का जो बिहेवियर होता है वो किसी भी एक्स वाई जेड रीज़न की वजह से बहुत इरिटेबल हो जाता है, या फिर वो क्या करते हैं, वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होने लग जाते हैं, अपने ट्रीटमेंट के लिए मना कर देते हैं, तो डॉक्टर्स क्या करते हैं कि उन्हें ट्रैंक्विलाइज कर देते हैं या फिर उन्हें sedatives पे रखते हैं। तो उनको बोला जाता है sedative, जो कि इन सब चीज़ों को, irritability को, इन सब चीज़ों को कम करने में हेल्प करता है। यूजुअली क्या होता है, जब sedatives या tranquillisers देते हैं तो पेशेंट नींद में चला जाता है या उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है वो एकदम बंद हो जाता है, काम करना बंद हो जाता है। उसकी वजह से क्या होता है कि ब्रेन में अच्छे सिग्नल, सिग्नल नहीं पहुंचते एंड इस वजह से ब्रेन जब सिग्नल नहीं देगा तो हमारी बॉडी रिएक्ट नहीं करती। अब they are central nervous depressant, जैसे कि मैंने बताया कि सेंट्रल नर्वस को, सेंट्रल नर्वस के जो भी न्यूरॉन्स होते हैं उन सबको ब्लॉक कर दिया जाता है बाय दिस sedative या फिर tranquilliser, एंड इसकी वजह से interact with brain activity causes deceleration, अच्छे से ब्रेन की एक्टिविटी जो है वो नहीं हो पाती। Various kinds of sedatives can be distinguished, but the majority of them affect the neurotransmitter. For example, morphine. तो यहाँ पे morphine का एग्जाम्पल लेकर के क्वेश्चन बात की गई है। Morphine is used as a sedative as well as a pain killer drug. Morphine का यूज़ किया जाता है sedative की तरह। Morphine दी जाती है हॉस्पिटल्स में। अगर हमें ये बिहेवियर्स देखने को मिलेंगे तो सबसे पहला जो डॉक्टर का जो होता है फेवरेट ड्रग वो होता है morphine, जो कि पेशेंट्स को दिया जाता है। Given account on various uses of morphine. तो सबसे पहले तो हम यूजेस देखते हैं morphine के यूज़ क्या है। तो पहला यूज़ तो इन्होंने ही बता दिया है कि ये पेन रिलीफ करने में हेल्प करता है। तो ये पेन रिलीफ करने में हेल्प करता है। जब बहुत एक्सट्रीम पेन हो रहा होता है, सपोज कोई, कोई इंसान आया जिसका एक्सीडेंट हो चुका है, बहुत खतरनाक एक्सीडेंट हो रहा है, उसको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो उसको morphine दी जाती है। दूसरा इसका फंक्शन होता है कि ये एक स्टेट ऑफ यूफोरिया दिलाता है, एक स्टेट ऑफ यूफोरिया में पहुंचा देता है, यानी एक स्टेट ऑफ हैप्पीनेस में पहुंचा देता है। तो ऐसे पेशेंट जो अपना इलाज ढंग से नहीं करा रहे हैं या वो बहुत इरिटेट हो रहे हैं, तो उनका जो इफेक्ट है उसको कम करने के लिए morphine दी जाती है, ऑल्दो बहुत कम उसमें दी जाती है क्वांटिटी में। Morphine जो होती है इसको ड्रग फॉर्म में भी दे सकते हैं एंड इसे इंजेक्शन के फॉर्म में यानी लिक्विड फॉर्म में भी दिया जा सकता है। तो दोनों फॉर्म में दिया जा सकता है, इसलिए इसको बेटर माना जाता है। ये हेल्प करते हैं रिलैक्सनेस देने में भी, रिलैक्सनेस देने में भी हेल्प करते हैं। तो इससे नींद जो है वो अच्छी आती है। कई सारे पेशेंट्स को जब उनका मेजर ऑपरेशन हुआ होता है, उनको पेन भी हो रहा होता है और उन्हें नींद भी नहीं आ रही होती, उस वजह से तो उनको morphine दी जाती है। अब बात आती है कि इसके प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या है बिफोर यूजिंग दिस ड्रग। तो इस ड्रग को यूज़ करने के जो प्रिकॉशंस जो हमें लेने चाहिए वो है कि पहली बात तो जो उसकी किडनी है, किडनी परफेक्टली काम करनी चाहिए, किडनी का फेलियर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर किडनी फेलियर हो जाएगा तो Morphine जो है वो बहुत गंदा इफेक्ट छोड़ती है बॉडी पे। इसकी वजह से लिवर कैंसर भी हो सकता है, ब्रेन जो है उसमें ट्यूमर्स भी हो सकते हैं, तो इसलिए किडनी फेलियर वाले पेशेंट्स को कभी नहीं दी जाती Morphine. सेकेंड होता है अल्कोहल। अल्कोहल जो होता है वो पेशेंट ने Morphine लेने से पहले अल्कोहल ना डाइजेस्ट किया हो, क्योंकि Morphine जब अल्कोहल के साथ रिएक्ट करता है तो उसकी वजह से वॉमिटिंग हो जाती है, पेशेंट की हालत ख़राब हो जाती है, सीजर्स पड़ने लग जाते हैं। तो इसलिए अल्कोहल जो होता है वो देखना चाहिए कि पेशेंट ने पहले लिया है या फिर नहीं लिया। तीसरा मेन होता है चिल्ड्रंस। चिल्ड्रन को Morphine बिल्कुल नहीं दी जाती। जो तेरह चौदह पंद्रह साल से छोटे बच्चे हैं उनको नहीं दी जाती Morphine बिल्कुल भी, क्योंकि उनका जो ब्रेन होता है उस पर अफेक्ट पड़ता है इस वजह से। नेक्स्ट हमसे पूछा गया what are the side effects of this kind of drug. अब देखो साइड इफेक्ट जो होता है, ऑल्दो इसको मेडिकल में यूज़ किया जाता है, जो जिन भी चीज़ों को मेडिसिन की तरह यूज़ किया जाता है उनके साइड इफेक्ट तब होते हैं जब कोई भी इससे एडिक्ट हो जाए। तो सबसे पहला साइड इफेक्ट तो होगा एडिक्शन, क्योंकि ड्रग से बहुत इजीली एडिक्शन हो जाता है। तो अगर कोई भी इससे एडिक्ट हो गया वो एक साइड इफेक्ट है, क्योंकि इसके विड्रॉल सिम्टम जो होते हैं वो बहुत बुरे होते हैं। तो विड्रॉल सिम्टम्स बहुत बुरे और ख़तरनाक होते हैं। एंड अगर हम Morphine लेंगे तो सबसे पहले तो हमारा ड्राई हो जाएगा, पूरा माउथ जो है वो ड्राई हो जाता है। ड्राई माउथ के बाद स्टमक पेन हो सकता है महसूस, स्टमक पेन, यूरिनेशन में प्रॉब्लम आ सकती है, यूरिन करते टाइम पेन हो सकता है। तो ये होते हैं मेन। नोजिया भी हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, ये सब मेन साइड इफेक्ट्स होते हैं Morphine लेने के।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।